हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपके 4th Paper का थर्ड यूनिट डिस्कस करने वाले हैं, जिसका नाम है भाषा और बहुभाषिकता। देखिए, भाषा के ऊपर हमने फर्स्ट और सेकंड यूनिट में डिस्कशन कर लिया है, तो अभी हमारा मेन फोकस इस यूनिट में बहुभाषिकता के ऊपर रहेगा और साथ ही साथ हम आठवीं अनुसूची के बारे में इस वीडियो में जानने वाले हैं। और ये यूनिट दोस्तों आपका 5 नंबर का है और इसके अंदर कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट प्रश्न मैं आपको बताने वाला हूँ जिनको आपको जरूर से याद करना है, जिनसे आप अपने 5 नंबर कंप्लीट कर पाएंगे। तो हमेशा की तरह वीडियो को पूरा देखना है, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर से कर लेना है। तो इस यूनिट का दोस्तों पहला इंपॉर्टेंट टॉपिक है बहुभाषी भारत में भाषा और शिक्षा का प्रचलन किस प्रकार से है। तो देखिए, भारतीय संविधान में मातृभाषा में शिक्षा दिए जाने का प्रावधान किया गया है। भारत में एक भी क्षेत्र ऐसा नहीं है जहां पर भाषा के आधार पर अल्पसंख्यक समुदाय नहीं है। केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड ने 1938 में यह सुझाव दिया था कि बच्चों की शिक्षा उनकी मातृभाषा में होनी चाहिए। इसके अलावा यह भी सुझाव दिया गया था कि अल्पसंख्यकों की भाषा की रक्षा करना भी उनकी मातृभाषा में होना चाहिए। इसके अलावा यह सुझाव तो दे दिया गया, लेकिन बहुभाषी समाज में एक ही भाषा में शिक्षा देना और किस प्रकार से संभव होगा यह समाधान नहीं किया गया। एक बहुभाषी समाज में बहुभाषी भाषाएं बोली जाती है, अलग-अलग भाषाएं बोली जाती है। ऐसे में तीन भाषाओं का फॉर्मूला पर्याप्त नहीं था। तीन भाषाओं का फॉर्मूला क्या है, पहले थोड़ा सा आपको इसके बारे में बता देता हूँ। तो देखिए, यहाँ पर एक लाइन अलग से मैंने लिख दी है कि त्रिभाषी सूत्र क्या है, मातृभाषा में शिक्षा देनी चाहिए और अंग्रेजी में, और अन्य कोई भाषा यहाँ पर संस्कृत वगैरह यहाँ पर हो सकती है, हिंदी वगैरह। तो यहाँ पर हिंदी को मेन प्रायोरिटी नहीं दी गई है। इसके साथ में आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखिए थोड़ा सा वापस चलते हैं। तो यहाँ से आपको पढ़ना है कि भारत के स्कूलों में सामान्यतः बहुभाषी बच्चे आपको मिलेंगे। यदि हम कक्षा, पाठ्यक्रम, सिलेबस, पाठ्यपुस्तकें और अनुदेशन प्रणाली को बहुभाषी संसाधनों के द्वारा तैयार नहीं करते हैं तो इससे अभिप्राय है कि हम विभिन्न बच्चों की व्यक्तिगत भाषाओं की अवहेलना कर रहे हैं। यदि उनकी भाषा की अवहेलना होती है तो उनकी भाषा का ज्ञान उनसे वंचित हो जाता है। केवल यह प्रावधान करना कि स्कूल प्रत्येक बालक को तीन भाषाओं का ज्ञान कराया जाएगा, इतना काफ़ी नहीं है। इससे स्पष्ट तौर पर देश की भाषाओं और सांस्कृतिक धरोहरों को सुरक्षित रूप से संभाल करके नहीं रखा जा सकता। और त्रिभाषी सूत्र मैंने आपको बता ही दिया है। इसके बाद में अगला टॉपिक हमारे सामने आता है, भारत को बहुभाषिकता से क्या लाभ हो सकता है या क्या लाभ हो रहा है। तो देखिए, बहुभाषी होना भारत के लिए व्यक्तिगत या सामाजिक स्तर पर एक संसाधन का कार्य करता है। यह हमारी सांस्कृतिक संपन्नता को दर्शाता है। जिसको एक से अधिक भाषाएं आती है उनकी भाषा की प्रवीणता तो निसंदेह बढ़िया होती है। समाज के प्रति उनका नजरिया भी स्पष्ट एवं उदार होता है। अतः बहुभाषिकता से राष्ट्रीय एकता, भावात्मक तथा पारस्परिक सौहार्द की वृद्धि होती है। भाषा के संबंध में एक कहावत प्रचलित है जो कि आपको ध्यान रखना है कि चार कोस पर पानी बदले, आठ कोस पर वाणी। कहावत प्रसिद्ध है। एक नंबर का प्रश्न आपको पूछा जा सकता है। पिछले वीडियो में भी मैंने आपको ये क्लियर करवा दिया था, एक बार और आपको यहाँ बता रहा हूँ कि आपको जरूर से ये याद रखना है। इसके बाद में दोस्तों अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न आता है कि बच्चे की भाषा का उपयोग कक्षा या विद्यालय की अधिगम की प्रक्रिया में करने से क्या सकारात्मक परिणाम निकलते हैं। यानी कि बच्चे की जो मातृभाषा होती है उसका उपयोग अगर हम अध्ययन में करेंगे, विद्यालय में करेंगे तो क्या हमें सकारात्मक परिणाम मिलेंगे। तो उसका आंसर आपको डालना है कि बच्चे की भाषा का उपयोग कक्षा या विद्यालय की अधिगम प्रक्रिया में करने से हम बहुभाषिकता को सीखने सिखाने की प्रक्रिया में जगह देते हैं। इसके साथ ही हम विद्यार्थी की सामाजिक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि को भी जगह दे रहे हैं। इसका नतीजा यह होता है कि इससे विद्यार्थी सीखने सिखाने की प्रक्रिया में सहजता और जुड़ाव महसूस करेंगे। इस तरह से अपनी भाषा में अभिव्यक्ति का विश्वास भी हासिल करेंगे। एक दूसरे की भाषाओं की स्वीकृति होने पर लोकतांत्रिक मूल्यों को अलग से सीखने सिखाने की ज़रूरत नहीं रह जाएगी। यहाँ पर देखिए दोस्तों, उदाहरण के लिए आप देख सकते हैं कि जब आपकी हिंदी की क्लास रहती है तब हिंदी बोलने वाले स्टूडेंट जो होते हैं अट्रैक्टिव तरीके से उसको ठीक तरीके से समझ पाते हैं, और अगर आपकी इंग्लिश वाली क्लास रहेगी और आपको इंग्लिश बिल्कुल भी नहीं आती है तो फिर वो आपके सर के ऊपर से चली जाएगी। तो इस तरह से यहाँ पर कहा गया है कि बहुभाषिकता यहाँ पर होनी चाहिए और मातृभाषा को भी उपयोग में लेना चाहिए। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं। अगला हमारे सामने दोस्तों इंपॉर्टेंट टॉपिक आता है कि बहुभाषी कक्षा में शिक्षक की क्या भूमिका रहती है। तो देखिए, शिक्षकों से यह अपेक्षा की जाती है कि उनमें अपनी बहुभाषी कक्षा के बच्चों के द्वारा बोली जाने वाली मातृभाषा के बारे में समझ और सम्मान की भावना का विकास होना चाहिए। वे बच्चों द्वारा बोली जाने वाली उनकी अपनी भाषा को कक्षा में सहानुभूति के साथ सीखने सिखाने के लिए स्थान दें और अपनी कक्षा की विविधता को समझते हुए बच्चों के ज्ञान के विकास के लिए सहज और रचनात्मक वातावरण प्रदान करने का प्रयास करना चाहिए उनको। अक्सर हम यह देख पाते हैं कि शिक्षक साथियों में स्वयं की भाषा को लेकर के ही कितनी हीन भावना रहती है। वे खुद विभिन्न भाषाओं को किस दृष्टि से देखते हैं। ऐसे में एक बहुभाषी कक्षा में वे किस तरह से उन बच्चों की भाषा को स्थान और सम्मान दे पाएंगे जो बच्चे हल्बी, गोंडी, कुड़ुक या कमारी आदि भाषा बोलते हैं। कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि अगर आप बहुभाषिकता को सपोर्ट नहीं करते हैं तो आप बहुभाषी बच्चों का भी सपोर्ट नहीं करेंगे। तो आपको एक बहुभाषी शिक्षक बनना है और बहुभाषी बच्चों का सपोर्ट करना है, यानी कि उनकी मातृभाषा का सपोर्ट करना है। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं। इसी के साथ में दोस्तों आज ज़रूरत है कि बच्चों की भाषा को कक्षा में सम्मान मिले, सभी बच्चों को बिना किसी हिचक के अपनी बात को अपनी भाषा में कहने के समान अवसर का सहज वातावरण प्रदान एवं निर्मित किया जाना चाहिए। और इसके बाद में अगला टॉपिक है कि भारत में भाषा परिवारों को कितने भागों में बांटा गया है। तो 2001 की जनगणना के अनुसार दोस्तों हम बात कर रहे हैं। 2001 की जनगणना रिपोर्ट के मुताबिक भारत के 28 राज्यों और 7 केंद्रशासित प्रदेशों में पांच भाषा परिवारों भारोपीय, द्रविड़, मुंडा या आस्ट्रिक, अंडमानी और तिब्बती चीनी परिवार यहाँ पर इन भागों में बांटा गया है। इनमें 234 मातृभाषाएं और 100 वर्गीकृत भाषाएं और 10 लिपियां इनमें डाली गई है। ये आंकड़े दोस्तों 2001 की जनगणना के अनुसार हैं। अगर अभी लेटेस्ट आंकड़े आपको कहीं पर मिल जाते हैं तो लेटेस्ट आप आंकड़े भी आप ध्यान रख सकते हैं, पर ये पुराने वाले आंकड़े भी आपको जरूर से ध्यान रखना है, प्रश्न आपको इन्हीं में से आने वाला है। और इसी के साथ में दोस्तों आपको राजस्थान में मुख्य रूप से बोली जाने वाली भाषाओं के बारे में भी जानकारी रखनी है। मेवाड़ी, मारवाड़ी, ढूंढाड़ी और मेवाती, ये चार भाषाएं जो है राजस्थान में मुख्य रूप से बोली जाती हैं। इसके बाद में दोस्तों बात करते हैं संविधान की आठवीं अनुसूची के बारे में। तो देखिए, संविधान की आठवीं अनुसूची में 22 भाषाएं शामिल है। पहली है असमिया, दूसरी है बंगला, तीसरी है गुजराती, चौथी है हिंदी, पांचवा कन्नड़, छठे नंबर पर है कश्मीरी, सातवें नंबर पर है मलयालम, आठवें नंबर पर मराठी, नौवें नंबर पर उड़िया, दसवें नंबर पर पंजाबी, ग्यारहवें नंबर पर संस्कृत और बारहवें पे तमिल, तेरहवें नंबर पर है तेलुगु, चौदहवें नंबर पर है उर्दू, पंद्रहवें नंबर पर है कोंकणी, सोलहवें नंबर पर है मणिपुरी, सत्रहवें नंबर पर है नेपाली, अठारहवें पे है सिंधी, उन्नीसवें पे है बोडो और बीसवें पे है डोगरी और इक्कीसवें पे है मैथिली और बाईसवें पे है संथाली। ये बाईस भाषाओं के बारे में भी आपको जानकारी रखनी है। इसके बाद में आठवीं अनुसूची में शामिल भाषाएं संविधान की जनतांत्रिक समझ का आईना है। इस सूची में अपनी अपनी भाषाओं को शामिल कराने के लिए अनेक राज्य प्रयत्नशील है। क्योंकि अब देखिए यहाँ पर हम बात करेंगे कि क्यों प्रयत्नशील है, क्या उनको लाभ होगा अपनी भाषा को इस सूची में आठवीं अनुसूची में जुड़वाने से। तो देखिए, क्योंकि आठवीं अनुसूची में स्थान मिलने से उस भाषा को विशेष महत्व प्राप्त हो जाता है। वह भाषा राजकार्य का माध्यम तो बनती ही है, साथ ही साथ शैक्षिक पाठ्यक्रम में भी प्रमुख स्थान प्राप्त करती है। इसके अतिरिक्त भाषा के विकास हेतु सरकारी अनुदान भी मिलता है, स्थानीय रचनाकारों व प्रतिभाओं को मौका मिलता है। केंद्रीय प्रशासनिक सेवा से संबंधित परीक्षाओं में भाषा विषय के रूप में प्रतिनिधित्व भी मिलता है। न्यायालयों में कार्य करने की भाषा का विकल्प बनना, साहित्य अकादमी में महत्व प्राप्त होता है आदि फायदे प्राप्त होते हैं। इन लाभों के साथ ही भाषा को अतिरिक्त भारतीय मुद्रा नोट पर भी भाषा प्रतिनिधित्व प्राप्त होने लगता है और उस भाषा में गजट भी जारी होने लगता है। तो ये कुछ पॉइंट्स आपको ध्यान रखने हैं। अगर आपको पूछे कि कोई जो राज्य है अपनी भाषा को इस सूची में जारी करवाने के लिए प्रयत्नशील है तो क्या कारण है, क्या लाभ उनको होगा अपनी भाषा को इसमें शामिल करवाने से, तो ये कुछ पॉइंट्स आपको ध्यान रखना है। और संविधान से ही जुड़े दोस्तों दो तीन पॉइंट्स आपको और यहाँ पर ध्यान रखना है कि संविधान के इकहत्तरवें संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ बानवे में कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली भाषाओं को अनुसूचित भाषाओं में शामिल किया गया है। ये आपको ध्यान रखना है, एक नंबर का प्रश्न आपको पूछा जा सकता है। इसी के साथ में अगला प्रश्न है कि संविधान के सौवें संशोधन के द्वारा 2001 की जनगणना के आधार पर अनुसूचित भाषाओं में बोडो, डोगरी और मैथिली और संथाली को शामिल किया गया और संविधान के अनुच्छेद 343 के अनुसार देवनागरी में लिखी हिंदी को भारत की राजभाषा का दर्जा दिया गया 343 के अनुसार। तो इन सभी टॉपिक्स को दोस्तों आप थर्ड यूनिट में जरूर से याद करें और हमने फर्स्ट और सेकंड यूनिट के वीडियो भी अपलोड कर दिए हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक दिया हुआ है, जहां से आप सारे यूनिट्स को एक साथ देख पाएंगे। और काफ़ी स्टूडेंट्स दोस्तों PDF के लिए भी मैसेजेस कर रहे थे, तो PDF का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जिनको PDF चाहिए तो लिंक से जाकर के ले सकते हैं। और इस वीडियो में इतना ही। आपको अपनी तैयारी किस प्रकार की चल रही है कमेंट में आप जरूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। Thanks for watching this video.